हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक psychological thriller मूवी की एक्सप्लेनेशन जिसका नाम है Rebirth. ये मूवी रिलीज हुई थी 2016 में और आईएमडीबी पर इसे मिले हैं 5 stars out of 10 and Rotten Tomatoes पर इट्स 33% फ्रेश। इस मूवी को डायरेक्ट किया है Karl Mueller ने। और दोस्तों, इस मूवी के सस्पेंस को जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो आइए बढ़ते हैं अब इस मूवी की कहानी की ओर, लेकिन उससे पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को LIKE ज़रूर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें और मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मुझे इसी तरह और वीडियोज़ बनाने की मोटिवेशन मिलती रहे। सो मूवी की शुरुआत होती है मूवी के लीड कैरेक्टर काइल को दिखाते हुए, जो कि एक बैंक में as a social media coordinator काम करता है। काइल की फैमिली में उसकी वाइफ मैरी और बेटी जिल थे। काइल की लाइफ काफ़ी बोरिंग थी। उसका हर रोज़ एक ही शेड्यूल था जो हर एक आम आदमी का होता है। एक सुबह काइल हर रोज़ की ही तरह अपने ऑफिस जाता है, पर उसे अंदाज़ा भी नहीं था कि यहाँ से उसकी लाइफ बिल्कुल बदलने वाली थी। काइल की कॉलीग आकर उसे बताती है कि रिसेप्शन पर उसकी वाइफ उससे मिलने आई है। जब काइल नीचे जाता है तो वहाँ उसकी वाइफ नहीं बल्कि उसका कॉलेज फ्रेंड जैक उसे मिलता है और जैक ने काइल के साथ एक छोटा सा प्रैंक किया था। काइल जैक को अपने ऑफिस में ले जाता है और उसका हालचाल पूछता है। जैक यहाँ काइल को बताता है कि वो इस शहर में एक वर्कशॉप को अटेंड करने आया है जो इसी वीकेंड होने वाली है और काइल को भी उसे ज्वाइन करना चाहिए। इस वर्कशॉप की फ़ी हंड्रेड डॉलर्स थी और जैक ने ऑलरेडी काइल को इस प्रोग्राम के लिए साइन अप कर दिया था। काइल फ़ौरन इसके लिए तैयार नहीं होता और वो जैक से उसका नंबर मांगता है, पर जैक बताता है कि उसके पास फ़ोन नहीं है और काइल का बॉस उसे आवाज़ लगाता है। वो जैक को वहीं रुकने को कहकर अपने बॉस के कैबिन में जाता है जो अब फ़ोन पर किसी और से बात कर रहा था। जब काइल वापस अपने ऑफिस में आता है तो अब जैक वहाँ नहीं था, पर उसके मॉनिटर पर एक नोट था जिस पर लिखा था Rebirth. उसी शाम घर आकर काइल अपने कॉलेज की कुछ फोटोग्राफ्स निकालकर देखने लगता है और उसी सामान में उसे अपना और जैक का बनाया एक मैनिफेस्टो भी मिलता है। ये एक पीस ऑफ पेपर था जिस पर काइल और जैक ने कुछ बातें लिखी थी, जिसमें से एक थी कि कभी भी बोरिंग ना बनना, और आज काइल एक बोरिंग लाइफ ही जी रहा था। वो इंटरनेट पर जब Rebirth के बारे में सर्च करता है तो उसे एक प्रमोशनल वीडियो मिलती है जिसमें इस प्रोग्राम में जाने वाले लोग पावर योगा, स्पा और स्विमिंग और मेडिटेशन कर रहे थे और सभी बता रहे थे कि कैसे इस प्रोग्राम ने उनकी ज़िंदगी बदल दी है।
और इससे काइल का इंटरेस्ट भी इस प्रोग्राम में बनने लगता है और वो अगले ही दिन इस वर्कशॉप को अटेंड करने जाता है, जो कि एक होटल में होने वाली थी। पर जब काइल वहां पहुंचता है तब तक वो वर्कशॉप खत्म हो चुकी थी। यहाँ टेबल पर काइल को Rebirth का ब्रोशर मिलता है, जिसे लेकर वो वापस अपनी कार में जाकर बैठ जाता है। यहाँ उसकी नज़र उसी ब्रोशर में से एक एनवलप पर जाती है जिस पर उसका नाम लिखा था। इस एनवलप में एक रूम की कार्ड की थी और काइल उसी रूम में जाता है। यहाँ बाथरूम के मिरर पर उसे एक वर्ड लिखा मिलता है जो कि था स्टीम। काइल जब बाथरूम टैप्स ऑन करता है तो मिरर पर स्टीम बनने पर एक नंबर 911 लिखा मिलता है। काइल की नज़र इस रूम में मौजूद एक सेफ पर जाती है और 911 इसी सेफ का सिक्योरिटी कोड था, जिसे पंच करने पर काइल को इस सेफ में से एक नाइफ और एक रिमोट मिलता है। उस रिमोट से टीवी ऑन करने पर Rebirth की ही प्रमोशनल वीडियो प्ले होती है, जिसमें एक आदमी काइल की ही तरह एक होटल रूम में था और वो अपने रूम की विंडो से बाहर देखता है, जिसके बाद काइल भी ऐसा ही करता है और उसे रूम के बाहर Rebirth की बस नजर आती है जो जाने ही वाली थी। काइल भागकर उस बस के पास जाता है जहां वो एक लेडी से मिलता है। इस लेडी का नाम नायोमी था और देखने पर ये इस वर्कशॉप की कोऑर्डिनेटर लग रही थी। काइल बस में बैठ जाता है और इस बस की विंडोज को कवर किया हुआ था। सभी लोग बिल्कुल चुपचाप बैठे थे। नायोमी यहाँ सबके फोन सबमिट करवा लेती है और सभी को ब्लाइंड फोल्ड कर दिया जाता है। ये लोग एक वेयर हाउस जैसी जगह पर पहुंचते हैं और सभी को एक लाइन में आगे बढ़ने को कहा जाता है। एक जगह पहुंचकर सब अपनी आंखों को अनकवर करते हैं और म्यूजिक प्ले होने लगता है। स्पॉटलाइट भीड़ में मौजूद एक आदमी पर जाती है जो दूसरी बार इस प्रोग्राम में आया था। इस आदमी का नाम रे था और वो अपने Rebirth के एक्सपीरियंस को सबके साथ शेयर करता है। जब नए मेंबर्स को पॉइंट किया जाता है तो इस बार काइल पर स्पॉटलाइट जाती है। काइल काफ़ी नर्वस था और रे काइल से काफ़ी सवाल करने लगता है। वो कहता है कि काइल इस ग्रुप में बिलोंग ही नहीं करता, जिससे काइल और ज़्यादा नर्वस हो जाता है। पर फिर वो बताता है कि जब वो पहली बार इस ग्रुप में आया तो वो भी काइल की ही तरह नर्वस था और अब काइल से सारा अटेंशन हटकर वापस रे पर चला जाता है और काइल चैन की सांस लेता है। पर तभी वहाँ नायोमी आती है और वो काइल को वहाँ से जाने को कहती है और देखते ही देखते वहाँ खड़े सभी लोग काइल को घूरने लगते हैं। काइल नायोमी के पीछे पीछे वहाँ से बाहर आ जाता है और वो नायोमी से पूछता है कि ये सब चल क्या रहा है, पर नायोमी उसके हर सवाल का जवाब देने की जगह उससे उल्टा सवाल किए जा रही थी। एट दी एंड नायोमी एक विश रूम का जिक्र करती है और काइल को वहां लेकर जाती है। यहाँ एक मेडिटेशन वीडियो प्ले हो रही थी और एक लड़की काइल के बगल में आकर बैठती है, जिसके बाद वो लड़की और एक दूसरा आदमी जो पहले से वहां मौजूद थे वो काइल के सामने ही मेकआउट करने लगते हैं। काइल को ये काफी अजीब लगता है और वो वहां से उठकर बाहर चला जाता है।
इसके बाद काइल बाहर जाने का रास्ता ढूंढने लगता है और ऐसा करते करते वो एक दूसरे रूम में पहुंच जाता है जहां एक ग्रुप थेरेपी चल रही थी और वहां मौजूद एक लड़की काइल को भी उन्हें ज्वाइन करने को कहती है। काइल उन लोगों के साथ बैठ जाता है, पर दोस्तों वही लड़की अपनी बात बोलते बोलते रोने लगती है और इस ग्रुप को लीड करने वाला आदमी उसे चुप कराता है और इसका रिस्पॉन्सिबल वो काइल को बताने लगता है और काइल को समझ नहीं आता कि आखिर उसने किया क्या था। खैर कुछ देर बाद वही आदमी काइल को लीड करने को कहता है और एक बार फिर काइल की इंसल्ट करने लगता है और इवन काइल को पंच भी करता है, जिसके बाद काइल उस रूम से बाहर जाने की कोशिश करता है पर दरवाज़ा बाहर से लॉक था। तभी वो आदमी काइल का फोन निकालता है और उसकी पिक्चर सबको दिखाने लगता है। इस बात से काइल को बहुत गुस्सा आता है और वो उस आदमी से अपना फोन ले लेता है और उससे दरवाज़ा खोलने के लिए कहता है। वो आदमी दरवाज़ा खोलता है और काइल उस रूम से बाहर आता है। अब काइल को बस इस जगह से बाहर निकलना था और वो एग्जिट ढूंढने लगता है और इस बार उसे एक टॉड नाम का लड़का मिलता है। काइल उससे अपने दोस्त जैक के बारे में पूछता है और टॉड बताता है कि जैक अपनी Rebirth की प्रोसेस के बीच में है और वो उसे एक दूसरे रूम में ले जाता है। इस रूम में भी एक ग्रुप था जिसे गेब नाम का आदमी लीड कर रहा था। ये लोग अपने थॉट्स शेयर कर रहे थे और ये काइल से भी ऐसा करने को कहते हैं। काइल जो कि फ्रस्ट्रेटेड था वो कहता है कि ये पूरा प्रोग्राम बकवास है और उसे बस घर जाना है। पर दोस्तों इस ग्रुप में मौजूद लड़कियां काइल के इस रूप को देखकर उससे इम्प्रेस हो जाती है और ये लोग भी मेकआउट करना शुरू कर देते हैं। पर इसी बीच काइल को जैक के चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है। काइल फौरन जैक को ढूंढने जाता है और काफ़ी कोशिश के बाद उसे वो रूम मिलता है जिसमें जैक बंद था। उस रूम के बाहर नायोमी थी और वो काइल को अंदर जाने से रोकती है, पर काइल उसे धक्का मारकर उस रूम के अंदर जाता है और यहाँ वो देखता है कि जैक के हाथों को एक रस्सी से बांधा हुआ था और जैक काफी वियर्ड बातें कर रहा था। काइल समझ जाता है कि जैक को ड्रग किया गया था। वो उस रूम के डोर को बंद कर देता है ताकि कोई अंदर ना आ पाए और जैक के हाथों को उसी नाइफ की मदद से खोलता है जो उसे होटल रूम में मिला था। जैक काइल से उसके पैसों के लिए माफी मांगता है और किसी जैसी नाम के शख्स को बुलाने लगता है। काइल को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि यहाँ क्या हो रहा है। तभी जैसी इस रूम में आता है और काइल जैसी के गले पर वही नाइफ रखकर जैक को अपने साथ लेकर वहां से निकलता है और सभी उसे रोकने की कोशिश करने लगते हैं। कुछ लोग उससे ये भी कहते हैं कि अगर वो Rebirth की प्रोसेस को पूरा किए बिना बाहर गया तो उसे ब्रेन डैमेज भी हो सकता है। पर काइल किसी की नहीं सुनता और जब वो एक डोर को तोड़कर अंदर जाता है तो यहाँ बिल्कुल अंधेरा था। पर तभी स्पॉटलाइट काइल पर पड़ती है और यहाँ मौजूद लोग काइल के लिए क्लैप करने लगते हैं। उसे उठाकर एक स्टेज पर खड़ा कर दिया जाता है और सभी उसके लिए चीयर करने लगते हैं। दरअसल इस ग्रुप के अकॉर्डिंग काइल ने अपनी Rebirth की प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया था। काइल जैक को आवाज़ लगाता है और यहाँ एंट्री होती है इस पूरे खेल के मास्टरमाइंड जैक की।
जी हाँ दोस्तों, जैक यहाँ आता है और वो बिल्कुल ठीक था और ये सब उसी का प्लान था। अब तक जो भी काइल के साथ हुआ वो इस गेम का ही एक हिस्सा था। जब काइल को सच समझ आता है तो वो यहाँ से बाहर निकल जाता है। जैक उसके पीछे आता है पर काइल जैक से कोई भी बात नहीं करना चाहता था। काइल अपने घर वापस आता है और मैरी को कॉल करता है जो जिल के साथ ही थी और वो दोनों घर ही आ रहे थे। काइल के फ़ोन पर एक अलर्ट आता है और वो देखता है कि उसके अकाउंट से सारे पैसे किसी ने निकाल लिए थे। वो इस फ्रॉड को रिपोर्ट करने के लिए बैंक में फ़ोन करता है तो वहाँ से जैक की आवाज़ आती है। काइल अपने चारों तरफ नज़र घुमाता है जहाँ हर तरफ Rebirth के प्रोडक्ट्स थे और वॉल पर उसकी कुछ देर पहले उस वर्कशॉप से एस्केप करते हुए की फोटोज थी। काइल इन सभी फोटोज को हटाता है और जब वो अपने रूम में जाता है तो उसके बाथरूम में उसे जैक मिलता है। काइल उससे पूछता है कि वो काइल के साथ ये सब क्यों कर रहा है। जैक काइल को ही ब्लेम करने लगता है कि वो अपनी लाइफ किसी ज़ॉम्बी की तरह नाइन टू फाइव जॉब करते हुए बिता रहा है। जैक ने काइल के बैंक अकाउंट से सारे पैसे भी निकाल लिए थे और एंड में जैक काइल से अपने Rebirth के एक्सपीरियंस को बताने को कहता है। तब तक मैरी और जिल भी घर पहुंच चुके थे और जैक काइल की फैमिली से मिलता है। एंड में जैक काइल से एक डोनेशन करने को कहता है। दरअसल जैक काइल के बैंक से पैसे चुराना चाहता था, जिसके लिए जैक और उसके ग्रुप ने एक एल्गोरिदम भी डिजाइन किया था और काइल को सिर्फ अपने अकाउंट से अपने बैंक सर्वर में लॉगिन करना था। काइल के मना करने पर जैक मैरी के सामने उसे और जिल को Rebirth ज्वाइन करने के लिए इनवाइट करता है और at the end Kyle Jack की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। जैक काइल को अपने साथ काइल के गैराज में ले जाता है, जहां पहले से ही नायोमी कैमरा सेटअप के साथ मौजूद थी और ये लोग काइल को शूट करने वाले थे। जैक काइल को बताता है कि वो बस इतना पैसा ही लेंगे जो किसी की नज़र में भी नहीं आएगा और काइल भी किसी प्रॉब्लम में नहीं फंसेगा। इसके बाद सीन कट होता है और काइल को दिखाया जाता है जो Rebirth प्रोग्राम की प्रमोशनल वीडियो शूट कर रहा था और वो भी बाकी लोगों की ही तरह बता रहा था कि उसका एक्सपीरियंस Rebirth के साथ कितना अच्छा रहा। यही नहीं, काइल की वाइफ मैरी ने भी इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर लिया था और वो भी काफ़ी खुश नज़र आ रही थी। और अब काइल भी इस प्रोग्राम का एक ऑफिशियल पार्टनर बन गया था और यही ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, आप में से जिसे भी इस मूवी की कहानी समझ नहीं आई उसे मैं शॉर्ट में इस मूवी की कहानी समझाती हूँ। दरअसल स्टार्टिंग में हमें लगता है कि Rebirth प्रोग्राम एक सेल्फ एक्चुअलाइजेशन प्रोग्राम है, पर बाद में हमें पता चलता है कि Rebirth प्रोग्राम एक डेंजरस कल्ट या ग्रुप ऑफ पीपल है। यहाँ लोगों को काफ़ी डिस्टर्बिंग इवेंट्स का सामना कराया जाता है और एंड में जब वो लोग इस प्रोग्राम से बाहर निकलना चाहते तो उनसे एक अच्छा खासा अमाउंट ऑफ मनी डोनेशन के रूप में लिया जाता है, जैसे कि काइल के साथ हुआ। और जब वो इंसान इस ग्रुप के ट्रैप में फंस जाता है तो ना चाहते हुए भी उसे इस ग्रुप का मेंबर बना लिया जाता है और फिर वो बाहर जाकर इस प्रोग्राम की तारीफ करता है, जिससे कि और लोग इस प्रोग्राम से जुड़ें। एक बात बार-बार कही गई है कि जो भी चाहे वो कभी भी इस प्रोग्राम को छोड़कर जा सकता है, जो कि एक झूठ है।
दरअसल जो भी एक बार इस प्रोग्राम से जुड़ गया वो पूरी ज़िंदगी के लिए यहाँ ट्रैप होकर रह जाता है। मेरा ऐसा मानना है कि ये ग्रुप काफ़ी डेंजरस था और ऐसे किसी भी इंसान को इतनी डिस्टर्बिंग सिचुएशंस में डालना जहाँ वो हर्ट भी हो सकते हैं, ये बिल्कुल गलत और इलीगल है। इस ग्रुप को जैक ने ही स्टार्ट किया था और वो लोगों को इसमें ट्रैप करके लोगों से पैसे ऐंठने लगा। इस मूवी का प्लस पॉइंट है इसका बैकग्राउंड म्यूजिक, जो कि सिचुएशन को बिल्कुल सूट करता है। इसके अलावा जैसे कहानी एक ट्विस्ट लेती है और एंड तक आते आते पूरी कहानी एक मनी फ्रॉड करने वाले कल्ट की कहानी में बदल जाती है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस मूवी में एक वर्ड बार बार यूज़ किया गया है जो कि है ज़ॉम्बी वर्ल्ड, जो कि हमारे वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करता है और यही इस मूवी का कोर कॉन्सेप्ट है। इस मूवी के अकॉर्डिंग हम सभी एक बोरिंग और लाइफलेस ज़िंदगी जी रहे हैं। हमारी लाइफ में कुछ भी नया या एक्साइटिंग नहीं है और Rebirth हमारी लाइफ को एक्साइटमेंट देता है और एक पर्पस देता है। तो दोस्तों ये थी Rebirth movie की कहानी। अगर मूवी से जुड़े आपके मन में कोई भी सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा वीडियो आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो LIKE बटन प्रेस करना ना भूलें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए and stay safe. Bye bye.